स्टूडेंट्स क्विकली आपको अपडेट कर देना चाहता था, mcc की वेबसाइट पे PDF अपलोड हुआ है जिसमें क्लियरली बताया गया है कि 30 जुलाई को जो नोटिस आया था जिसमें उन्होंने गवर्नमेंट ने कहा था कि ओबीसी और ईडब्ल्यूएस का रिजर्वेशन ऑल इंडिया Counseling में भी होगा, उसको चैलेंज किया गया है और सुप्रीम कोर्ट में इस चीज़ की हियरिंग 6 जनवरी को होगी। इस चीज़ की हियरिंग सुप्रीम कोर्ट में 6 जनवरी 2022 को होगी। उससे पहले, उससे पहले आप Counseling एक्सपेक्ट मत करिए, ठीक है। तो ये वाला मैटर अभी तक ये समझा जा रहा था पीजी की चीज़ है, यूजी की चीज़ नहीं है, और क्लियरली दिखाई दे रहा था कि जो पीजी में लॉजिक अप्लाई किया जा रहा है जिसके बेसिस पे केस चल रहा है, आ, आ, सुप्रीम कोर्ट जस्टिस है डीवाई चंद्रचूड़ बेंच पे, और इस तरफ सॉलिसिटर जनरल जो थे उससे क्लियरली लग रहा था कि ये वाली चीज़, अ, यूजी पे भी अप्लाई होगी। पर अब ये ऑफिशियल कॉन्फर्मेशन है। आज ग्रेटर कश्मीर में भी जो जम्मू कश्मीर का बोर्ड है उन्होंने भी कहा था कि हम स्टार्ट नहीं करेंगे Counseling जब तक ये केस सेटल नहीं हो जाता। तो Counseling नहीं हो सकती जब तक ये वाली चीज़ सेटल नहीं हो जाती with respect to all India Counseling। और क्योंकि ऑल इंडिया Counseling नहीं हो रही तो स्टेट काउंसलिंग्स भी नहीं होंगी, ठीक है। तो ये PDF जो है हमने NEETprep के टेलीग्राम चैनल पे डाल दिया है। मैंने आपको थोड़ी हिस्ट्री भी बताई थी पहले कि कैसे एटी से, अ, 86 के अंदर यदि आप इस PDF में नीचे आएंगे तो आपको पता चलेगा, इसमें बताया गया कि 86 के अंदर ऑल इंडिया काउंसिल, Counseling के लिए सीटें, अ, डिवाइस की गई थी 15%। उसके बाद, अ, 2007 में, अ, उनमें रिजर्वेशन नहीं होता था। 2007 में, अ, एससी और एसटी के लिए पंद्रह और साढ़े सात परसेंट किया, किया गया, और इस बार 30 जुलाई 2021 को ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए किया, जिसको कोर्ट में चैलेंज किया गया, ठीक है। तो ये PDF हमने NEETprep के टेलीग्राम चैनल पे डाल दिया। Now this thing is official. 6 जनवरी से पहले कोई भी Counseling की डेट अनाउंस नहीं होती, अनलेस आपको यह भी पता होगा कि डॉक्टर से स्ट्राइक की हुई है कि पीजी की Counseling जल्दी कराओ। Ministry of health and family welfare कोशिश कर रहा है सुप्रीम कोर्ट में अर्ली लिस्टिंग की, but as of now listing जो है वो 6 जनवरी को है, ठीक है। तो अब एक एक करके चलते हैं। तो मैं क्या कहना चाहता हूं, हमने इस वाली चीज को रिक्वेस्ट किया था, ऑब्वियसली हमारे कहने से नहीं होगा, पर गुड न्यूज ये है कि इस वाली चीज को एटलीस्ट उन्होंने इन्फॉर्म कर दिया है कि 6 जनवरी से पहले आप कुछ एक्सपेक्ट मत करिए। इसका मतलब यह है कि 15 जनवरी के आसपास, यदि सच में 6 जनवरी को होता है, 15 जनवरी के आसपास ऑल इंडिया Counseling स्टार्ट होनी चाहिए यदि 6 जनवरी को डिसीजन हो जाता है। और इस प्रोसेस में कम से कम 2 महीने लगते हैं, फाइनल जो स्ट्रे राउंड, मॉपअप राउंड वगैरह होता है, तो 15 मार्च से पहले फाइनल एलोकेशन नहीं होंगे, फिर रिपोर्ट वगैरह करने के लिए टाइम मिलता है। तो session is absolutely significantly delayed, absolutely significantly delayed. It is delayed पिछले साल के मुकाबले बाय 3 मंथ्स, और असलियत में देखा जाए तो ऑलमोस्ट 6-7 मंथ्स, है ना। इसका इंप्लीकेशन क्या है?
और अच्छी बात है एटलीस्ट इन्होंने इन्फॉर्म कर दिया। एक तो मैं ये चाहता हूं, मेरी ये रिक्वेस्ट है कि NTA भी कंफर्म कर दे कि क्या इस सिचुएशन में, क्या ये जो हमारा जो सेशन स्टार्ट हो रहा है अब मेडिकल कॉलेजेस में, जो करीब अप्रैल फर्स्ट के आसपास जाके चालू होगा, क्या ये चीज होते हुए भी वो एग्जाम मई में कंडक्ट करेंगे और बच्चों को वहां पे एडमिशन के लिए? तो आप ये सोचिए 2021 वाले स्टूडेंट्स पहुंचेंगे 15 अप्रैल के आसपास, क्या वो 2022 वाले स्टूडेंट्स को 15 जुलाई को भेजना चाहेंगे? या 15 जुलाई तो नहीं हो पाएगा, यदि मई में भी करते हैं तो 15 सितंबर को भेजना चाहेंगे, पांच महीने के अंदर। तो that is the challenge, right. तो चीज यह है, यदि NTA कंफर्म कर देता है तो that would be very good कि मई में होगा या लेट होगा, so that students can plan, है ना। ये चीज तो अभी पता है कि कम से कम इतना डिलेड है, ये मिनिमम केस है, इससे पहले ये स्टूडेंट नहीं जाने वाले मेडिकल कॉलेजेस में। तो यदि आप मई में करते हैं तो आप नए बैच को 15 सितंबर को भेज देंगे। क्या सिस्टम इस चीज के लिए रेडी है कि एक बैच 15 अप्रैल को आया था, दूसरा बैच 15 सितंबर को नहीं है? तो अभी से इस एग्जाम को बता दो कि नहीं होगा मई में, जून जुलाई अगस्त में होगा, स्टूडेंट्स प्रॉपरली तैयारी कर पाएंगे, हाइपर होना बंद कर देंगे। दूसरी चीज, कंसिडरिंग इस टाइम पे हो रहा है, जो लोग तीन टाइप के स्टूडेंट्स है मैंने कहा था, एक का श्योर शॉट सिलेक्शन है, आप बैठो वेकेशन पे जाओ, स्कीइंग नहीं की है, पहाड़ी इलाकों में चले जाओ जहां पे बर्फ पड़ती है, जिनका श्योर शॉट सिलेक्शन है कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। जिनका बॉर्डर लाइन है, मैंने उनसे कहा था आपको Counseling भी करानी है और आपको प्रेपरेशन भी स्टार्ट करनी है, है ना। अब देख लो कितना डिले हो रहा है, तो आप इसको अफोर्ड नहीं कर सकते। और जिनका नो चांस है उनको ऑब्वियसली तैयारी करनी है, है ना। इंपॉर्टेंट है गाइस, टाइम वेस्ट नहीं करना है। आप देख रहे हैं कि गवर्नमेंट की तरफ से जो न्यूज वगैरह आती है, जो इंफॉर्मेशन आती है, वो थोड़े शॉर्ट नोटिस पे आती है, वो थोड़े शॉर्ट नोटिस पे आती है, थोड़ा अननेसेसरी है, पर शायद ये नहीं बताएंगे, शायद बता भी दे NTA कि नहीं हो पाएगा, सेशन डिलेट चल रहा है, नहीं बताएंगे। तो आपको क्या करना है, आपको चीजों से डिस्ट्रैक्ट नहीं होना। आपका यदि बॉर्डर लाइन केस है या आपका कोई चांस नहीं है, आपको अपनी पढ़ाई अच्छी तरह कंटिन्यू रखनी है। हम आपके लिए मॉक टेस्ट रेगुलरली कंडक्ट करते रहेंगे। आपने देखा होगा रिकमेंडेड एमसीक्यूज के अंदर हमने सारे चैप्टर्स के डाल दिए है ना। अभी आपका टू लेवल Test Series का सैंपल टेस्ट नंबर टू भी आने वाला है, तो यहाँ पे तैयारी चलती रहेगी, ठीक है। जो पढ़ने वाले बच्चे हैं वो आगे बढ़ते रहेंगे। आप प्लीज ये समझ लीजिए आप टाइम खराब कर रहे हैं, तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो टाइम खराब नहीं कर रहे हैं और प्रॉपरली तैयारी कर रहे हैं। तो ये जो पीडीएफ है, ये जो नोटिस का 6 जनवरी वाला, ये NEETprep के टेलीग्राम चैनल पे डाल दिया। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। कुछ भी अपडेट होगा हम आपको यहाँ पे क्विकली आके अपडेट कर देंगे। आपका कुछ सवाल है वीडियो के कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिए, ठीक है बच्चों।